जय हिंद साथियों, दीपक कोहली this side, स्वागत है आपका मेरे चैनल KOHLI JOBS INFO में। तो कैसे हो आप सभी भाई और बहन? साथियों, बोर्ड पर आप देख के बहुत ज़्यादा चिंतित होंगे या एक्साइटेड होंगे कि भैया ये BIG UPDATE क्या है UP POLICE भर्ती की, उसके बारे में बताइए। BIG UPDATE ये है, एक दो दिन से खबर आ रही है कि लगभग पैंतीस सैंतीस हज़ार आपकी वैकेंसी आने वाली है और वो बहुत जल्द आने वाली है, जिसमें से पहले बहुत सारे स्टूडेंट बोलते थे भैया ये वाले सर तो बोल रहे हैं केवल UP POLICE कांस्टेबल की आएगी, वो वाले सर तो किसी कोई भी नहीं बोल रहा आपके सिवा, भैया पीएसी भी आएगी साथ में। बस सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पे आप अकेले हो जो कि ये बोल रहे हो साथ में पीएसी के पद भी आएंगे। साथियों, एक दो दिन पहले की आपने खबर देखी है, जो कुछ कई सारे लोग डाल रहे हैं, लगातार डाल रहे हैं कि भर्ती आ गई, आ गई, आ गई और ये आ रही है, इतने पद आ रहे हैं, इससे कम पद आ ही नहीं रहे हैं। हालांकि आप पहले से भी सुनते हुए आ रहे होंगे कि पचास हज़ार आ रही है, कभी पैंतालीस हज़ार, कभी चालीस हज़ार, ऐसे वैकेंसी लगातार आ रही है। और मैंने हर बार ही उन चीज़ों को नेग्लेक्ट किया है। जो चीज़ ऑफिशियली नहीं है मैंने हर एक चीज़ को नेग्लेक्ट किया है, मना किया है। उस पर हमें विश्वास नहीं करना चाहिए जब तक ऑफिशियली नोटिस अनाउंस ना हो। मैंने इस चीज़ के बारे में पूरा अच्छे से सैंतीस हज़ार कुछ दिखा रहा है, ऐसे करके कुछ इतनी वैकेंसी है जिसमें कि पच्चीस हज़ार कांस्टेबल हैं और पीएससी के दिखाए तुम्हारे लगभग आठ हज़ार के आसपास और एक हज़ार आपके जेल वार्डर के दिखाए, जेल वार्डर के दिखाए एक हज़ार के आसपास। इसकी मैंने पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन देखी, इंटरनेट के माध्यम से देखी। कुछ मैं आपको क्लिप्स दिखा देता हूँ, कौन-कौन सी क्लिप्स हैं आप देख लीजिएगा कि भाई अब आप पूछना चाहते हो भैया ये सच है या नहीं है। भाई ये कहना चाहूँगा ये बिल्कुल भी सच नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों का फ़ायदा उठाते हैं बच्चों के द्वारा अपनी वीडियो को वायरल करने के लिए, मनगढ़ंत तरीके से अपनी जो भी फ़ोटो क्लिप्स हैं या वीडियो क्लिप्स हैं उनको वायरल करना चाहते हैं और बच्चों के भविष्य के साथ खेलना चाहते हैं। लेकिन आपके साथ मैं हूं, जब जब ऐसी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपके लिए डिटेल वीडियो लाऊंगा और बताऊंगा कि सच्चाई आखिर सच्चाई है क्या, जिससे कि आप लोगों का भविष्य बिल्कुल भी ना बिगड़े। देखो भर्ती तो आने वाली है, चाहे अगले महीना आ जाए चाहे कल आ जाए, अब भर्ती चाहे 2023 में लेट हो जाए, भर्ती आएगी ज़रूर। आपने देखा होगा, ये क्यों बोल रहा हूँ ज़रूर आएगी, क्योंकि टेंडर आया और वो टेंडर क्या आया, वो ऑफिशियली टेंडर आया था भर्ती को लेके, अपनी तरफ से नहीं बोला, ऑफिशियल टेंडर आया था। आप सब लोगों को पता है कि ऑफिशियल टेंडर आ चुका था, इसका मतलब भर्ती भी आएगी। भर्ती क्यों लेट हो रही है, कैसे लेट हो रही है, इसके बारे में किसी को भी नहीं पता। कब आएगी, कैसे आएगी, इसके बारे में किसी को नहीं पता। कितनी आएगी, इसके बारे में किसी को नहीं पता। भर्ती आपकी तीस हजार से कम आएगी, लगभग छब्बीस हजार ही आएगी, तीस हजार से कम ही रहेगी। आप निराश मत होइए, अगर पाँच छः हज़ार भी आ जाती है तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छी बात है। जो भी अपना सपना पूरा करना चाहते हैं उनका सपना पूरा हो जाएगा। अपनी मेहनत को लगातार अच्छी तैयारी के साथ करते रहिए। ऐसा ना हो कि कोई पीछे से आया और आपकी सीट ले जाए, आपने पीछे झांक के देखा और पीछे वाला आगे निकल गया, ऐसा मौका बिल्कुल मत देना। लगातार अपना हंड्रेड परसेंट पर डे देना। पर डे रात के बारह बजे अपने आप से पूछना, क्या मैंने आज अपना हंड्रेड परसेंट दिया या नहीं दिया। बस ऐसे ही अपनी तैयारी बरकरार रखना। आपकी वैकेंसी, आपकी सीट कोई और नहीं ले पाएगा। जहां आपने ढील बरती वहां आपकी सीट चले जाएगी। और साथियों, ये जो मौका मिल रहा है, इसके बाद मुझे नहीं लगता कि आपको अच्छी तरीके से कोई मौका मिलेगा। तो ये जो मौका मिल रहा है इसको कभी गंवाना मत, कभी छोड़ना मत। अपना हंड्रेड परसेंट देते जाओ। इधर उधर के लोगों, इधर उधर के यूट्यूब चैनल पे इतना ध्यान मत दो जहाँ से आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिल रही हो या जहाँ से आपकी तारीफ़ें की जा रही हो कि आप लोग तो बहुत अच्छा कर रहे हो, आप बस एक सौ साठ नंबर ले आओ, आप बस एक सौ पचास नंबर ले आओ, पेपर बहुत ही आसान आता है, हर कोई इसको पास करके रख देता है। ऐसी खबरों से बिल्कुल दूर रहो, ठीक है। मुझे पता है, मैंने किताब भी बना, अगर किसी को कोई बुक्स की समस्या है तो बुक्स पे मैंने वीडियो बना रखी है, वो आप देख सकते हैं। फुल डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे हर एक वीडियो है। मैं प्रॉमिस करता हूं, आप जो भी अपने दिमाग में सोच रहे हैं अट्ठानवे परसेंट आपकी सोच के अकॉर्डिंग मैंने सारी वीडियोस अपने चैनल पे डाली हैं। आप सर्च कर सकते हैं, कोई भी वीडियो डालिए नाम और बाय KOHLI JOBS INFO उस पर लिख दीजिए, मेरी वीडियो उस नाम से आ जाएगी। साथियों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के साथ मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। अंत में जय हिंद साथियों।